जय गुरु जी, बोल बांके बिहारी लाल की जय। श्रीमद् भागवत का अगला अध्याय शुरू। बीसवां अध्याय। मैत्रेय जी ऋषिश्वर का विदुर जी से जगत की उत्पत्ति कहना। शौनक आदि ऋषिश्वरों ने इतनी कथा सुनकर सूत जी से पूछा कि जब वारा जी पृथ्वी को पानी पर स्थिर करके वैकुंठ को गए, उसके पीछे किस तरह संसार की रचना हुई? मैत्रेय ऋषिश्वर और विदुर से क्या संवाद हुआ? सूत जी ने कहा, वारह अवतार की लीला सुनकर विदुर जी बहुत प्रसन्न हुए। उन्होंने मैत्रेय ऋषिश्वर से पूछा, महाराज, ब्रह्मा ने संसारी जीवों को किस तरह उत्पन्न किया? मैत्रेय जी बोले, जब उसे भूख और जब पृथ्वी स्थिर हो चुकी, आदि निरंकार की माया और इच्छा से पहले चौबीस तत्व प्रकट हुए, फिर एक पुरुष यक्ष नाम का उत्पन्न हुआ। जब उसे भूख और प्यास लगी, तब वह भोजन के लिए कोई पदार्थ ना पाकर ब्रह्मा जी को खाने को चला। जब ब्रह्मा जी ने क्रोध करके उसको मना किया, तब उनके क्रोध से एक तमोगुणी पुरुष रक्ष नाम का राक्षस प्रकट हुआ। ब्रह्मा जी ने उन दोनों को देखते ही कुछ भय मानकर जीवों का उत्पन्न करना बंद कर दिया और मन में विचारा कि हमारे इस तन से सृष्टि रचने में अधर्मी लोग उत्पन्न होंगे। जब मैं दूसरा तन धर कर सतोगुण से जीवों की उत्पत्ति करूँगा, तब ज्ञानी और धर्मात्मा लोग उत्पन्न होंगे। ऐसा विचार कर उन्होंने अपना वह तन छोड़कर दूसरा शरीर धारण किया और अपने पहले शरीर के दाहिने अंग से स्वयंभू मनु नाम का एक पुरुष तथा बाएँ अंग से शतरूपा नाम की स्त्री उत्पन्न करके दोनों का विवाह कर दिया। स्वयंभू मनु ने ब्रह्मा जी से कहा कि हे महाराज, मुझे क्या आज्ञा है? ब्रह्मा ने विचारा कि जिस शरीर से स्वयंभू मनु और शतरूपा उत्पन्न हुए हैं, उस शरीर से परमेश्वर का तप व स्मरण नहीं किया था, इसलिए हरि भजन किए बिना धर्मात्मा व ज्ञानी मनुष्य इनसे उत्पन्न नहीं होंगे। ये बात सोचकर ब्रह्मा ने स्वयंभू मनु और शतरूपा से कहा कि तुम लोग पहले परमेश्वर का तप स्मरण करके पीछे संसारी जीवों की उत्पत्ति करो, जिसमें धर्मात्मा मनुष्य उत्पन्न हो। ब्रह्मा जी की आज्ञा से स्वयंभू मनु और शतरूपा उसी समय वन में तप करने चले गए। उनके जाने के उपरांत ब्रह्मा ने भगवान जी का ध्यान करके उनसे प्रार्थना की, हे दीनदयाल, मेरा अपराध क्षमा करो। मुझसे संसार रचने में भूल हुई, यह कठिन काम मुझसे नहीं बन पड़ता, तो मुझे समर्थ्य दो जिसमें तुम्हारी आज्ञा अनुसार जीवों की उत्पत्ति हो। ये बात सुनकर ब्रह्मा जी को ध्यान में नारायण जी ने ये उपदेश किया कि हे ब्रह्मा, अब तुम्हारा तन शुद्ध हुआ, तुम संसार की रचना करो, धर्मात्मा और ज्ञानी मनुष्य उत्पन्न होंगे। वैकुंठनाथ का ये वचन सुनते ही ब्रह्मा ने प्रसन्न होकर नारायण जी की कृपा से मरीचि, कश्यप, अत्रि, अंगिरा, पुल, सत्य, क्रतु, भृगु, वशिष्ठ, दक्ष और नारद ये दक्ष पुत्र उत्पन्न किए। उन दशों ने ब्रह्मा जी से पूछा कि हमें जो आज्ञा हो सो पालन करें। ब्रह्मा जी ने कहा, तुम लोग परमेश्वर का तप करके संसारी जीव उत्पन्न करो। इसी बात में नारायण जी और हम प्रसन्न होंगे। ब्रह्मा का यह वचन सुनकर नारद, अंगिरा और क्रतु तीन मनुष्यों ने कुछ उत्तर नहीं दिया और भृगु आदि सात बेटे प्रसन्न हुए। दसों मनुष्य परमेश्वर का तप करने के लिए वन को चले गए। ब्रह्मा जी के जिस शरीर से स्वयंभू मनु और शतरूपा उत्पन्न हुए थे, उस तन की हड्डी व चमड़ा जो पड़ा था, उसमें से एक अंधियारा प्रकट हुआ। उस अंधियारे को यक्ष और रक्ष ने पहले, जो पहले ब्रह्मा से उत्पन्न हुए थे, स्त्री समझकर ले लिया। इक्कीसवां अध्याय। नारायण जी का स्वयंभू मनु शतरूपा और कर्दम ऋषिश्वर को दर्शन देकर वरदान देना। मैत्रेय ऋषिश्वर बोले, हे विदुर, जब स्वयंभू मनु और शतरूपा ने वन में जाकर दस हज़ार वर्ष तक परमेश्वर का तप और ध्यान किया, तब वैकुंठनाथ ने दर्शन देकर उनसे कहा, मैं तुमसे बहुत प्रसन्न हूँ, कुछ वरदान मांगो। स्वयंभू मनु और शतरूपा ने पर ब्रह्म परमेश्वर का दर्शन पाते ही बहुत स्तुति और पूजा करके हाथ जोड़कर कहा, हे दीनानाथ अंतर्यामी, हमने संसार उत्पन्न करने और राजगद्दी का सुख भोगने के लिए तप किया है। सो हमने बड़ी भूल की जो राज्य की इच्छा से तप किया। मुक्ति प्राप्त करने के लिए तप और स्मरण करना उचित था। नारायण जी ने ये वचन सुनकर कहा, हे स्वयंभू मनु, जिस मनो, मनोरथ के लिए तुमने तप किया है, वह वरदान मांगो। उसके सिवा और जिस वस्तु की तुम्हें इच्छा हो, वह भी मुझसे मांग लो। जब वैकुंठनाथ की ऐसी दया व कृपा स्वयंभू मनु और शतरूपा ने अपने ऊपर देखी तो हाथ जोड़कर बोले, हम चाहते हैं कि आपके समान पुत्र हमारे घर उत्पन्न हो। ये बात सुनकर परब्रह्म परमेश्वर ने कहा, मेरे समान दूसरा कोई नहीं है जो तुम्हारे यहाँ उत्पन्न होकर तुम लोगों की इच्छा पूर्ण करे। इसलिए हम स्वयं तुम्हारे घर अवतार लेंगे। ऐसा कहकर नारायण जी अंतर्धान हो गए। स्वयंभू मनु और शतरूपा ने ब्रह्मा जी के पास आकर दंडवत किया। स्वयंभू मनु और शतरूपा से दो बेटे उत्तानपाद और प्रियव्रत और तीन कन्याएँ आकुति, देवहूति और प्रसूति नाम की उत्पन्न हुई। उत्तानपाद के ध्रुव नाम का पुत्र उत्पन्न हुआ और प्रियव्रत पहले नारद जी के ज्ञान सिखलाने से विरक्त हो गए थे। फिर उन्होंने ब्रह्मा जी के समझाने से सातों द्वीपों का राज्य किया। स्वयंभू मनु ने आकुति का विवाह रुचि नामक ऋषिश्वर से कर दिया। ब्रह्मा जी के बेटे कर्दम ऋषिश्वर ने पिता की आज्ञा से दस हज़ार वर्ष तक परमेश्वर का तप किया। जब नारायण जी ने प्रसन्न होकर दर्शन देने के बाद उनसे कहा कि तुम वरदान मांगो, तब कर्दम ऋषिश्वर दंडवत और पूजा स्तुति करके हाथ जोड़ के बोले, हे ज्योति स्वरूप अंतर्यामी, मैंने संसार उत्पन्न करने के लिए तप किया है। ये वचन सुनकर वैकुंठनाथ ने कहा कि मुझे पहले से तुम्हारे मन का हाल मालूम था, सो मैंने तुमको इच्छा पूर्वक वरदान दिया। इसके सिवा और कुछ चाहते हो तो वह सब तुमको मिल जाएगा। आज के तीसरे दिन स्वयंभू मनु तुम्हारे पास आकर अपनी कन्या देवहूति तुझे विवाह देगा और हम तेरे यहाँ अवतार ग्रहण करेंगे, धारण करेंगे।
तुम विवाह करने से मना मत करना। ये कहने के उपरांत वैकुंठनाथ की आँखों से, वैकुंठनाथ की आँखों से ये समझकर आँसू बहने लगे कि देखो कर्दम ऋषिश्वर ने केवल विवाह के लिए जो सदा स्थिर नहीं रहता, दस हज़ार वर्ष तप किया। जिस जगह परमेश्वर का आँसू गिरा था, वहाँ बिंदुसर नामक तीर्थ प्रकट हुआ। वह तालाब आज तक कुरुक्षेत्र के पास वर्तमान है। आँसू गिरने के उपरांत वैकुंठनाथ ने कहा कि जो कोई इस तीर्थ में स्नान करेगा, उसके सब पाप छूट जाएँगे और धर्म से उसका मन लगेगा। यह कहकर पर ब्रह्म परमेश्वर वैकुंठ को पधारे और कर्दम जी स्वयंभू मनु के आगमन की आशा करने लगे। तीसरे दिन राजा स्वयंभू मनु अपनी स्त्री शतरूपा और कन्या देवहूति समेत जड़ाऊ रथ पर चढ़कर पहले बिंदु सर तीर्थ में गए। वहाँ स्नान करने के बाद फिर कर्दम ऋषिश्वर के स्थान पर जाकर उन्हें दंडवत किया। कर्दम जी ने बड़े आदर भाव से उन्हें बैठाया और उनकी प्रशंसा करने लगे। इतनी कथा सुनाकर सूत जी ने शौनक आदि ऋषिश्वरों से कहा कि स्वयंभू मनु और शतरूपा कर्दम जी का रमणीक स्थान देखकर बहुत प्रसन्न हुए। उन्होंने अपनी कन्या देवहूति का विवाह कर्दम जी के साथ करने का विचार किया और कर्दम ऋषिश्वर के सामने खड़े होकर हाथ जोड़कर बोले, महाराज, नारद के मुख से आपके गुण सुनकर मेरी कन्या देवहूति की इच्छा तुम्हारे साथ विवाह करने की हुई है। उसने अपनी माता से ये हाल कहा और मैं अपनी स्त्री से उसका मनोरथ सुनकर उसको साथ लेकर तुम्हारे पास आया हूँ। मेरी कन्या आपकी सेवा में रहेगी। ये बात सुनते ही कर्दम जी मन में बहुत प्रसन्न होकर बोले, हे राजन, तुम्हारा कहना मुझे अंगीकार है। कदाचित कोई मनुष्य कुछ वस्तु अपनी प्रसन्नता से किसी को दे तो अवश्य उसको ले लेना चाहिए, नहीं तो पीछे दुख होता है। इसलिए मैं आपकी आज्ञा से बाहर नहीं हूँ, पर जब तुम्हारी कन्या के संतान उत्पन्न हो जाएगी, तब मैं गृहस्थी छोड़कर हरि भजन करने चला जाऊँगा। स्वयंभू मनु ने ऋषिश्वर महाराज का कहना मान लिया। देवहूति ऐसी सुंदरी थी कि कामदेव की स्त्री रति भी सौंदर्य में उसके समान ना थी। बाईसवां अध्याय। स्वयंभू मनु का कर्दम ऋषिश्वर के साथ अपनी कन्या देवहूति का विवाह कर देना। मैत्रेय जी ने विदुर से कहा कि जब कर्दम ऋषिश्वर ने देवहूति के साथ विवाह करना अंगीकार किया, तब स्वयंभू मनु ने देवहूति का विवाह कर्दम जी से विधि पूर्वक करके कहा, महाराज, आपको सेना और द्रव्य आदि जिस वस्तु की चाह हो सो मैं तुम्हारे यहाँ पहुँचा दूँ, क्योंकि मेरा सब राज्य और धन ब्राह्मणों और ऋषिश्वरों का है। ये सुनकर कर्दम जी हंसकर बोले, हे राजन, हमको धन और सेना कुछ ना चाहिए। जब स्वयंभू मनु और शतरूपा अपनी कन्या को कर्दम जी के पास छोड़कर राज मंदिर को जाने लगे तो देवहूति ने बहुत रुदन किया। राजा और रानी उसे धैर्य देकर कर्दम जी से विदा हुए और देवहूति कर्दम जी की सेवा में रहकर उनका सब काम बिना कहे कर देती थी, जिसमें किसी काम के लिए उनको कहना ना पड़े। राजा स्वयंभू मनु ने महिष्मतीपुरी से में जहाँ वारा जी के रोम गिरने, कुशा उगने और ऋषिश्वरों के मंत्र पढ़ने से दैत्य नहीं रह सकते थे, अपनी राजगद्दी पर जाकर विचार किया और हमारे पास राज्य और द्रव्य बहुत हैं। संसार में मनुष्य धन अधिक होने से उसको अपने सुख के लिए जो सदा स्थिर नहीं रहता खर्च करते हैं और परलोक का डर नहीं रखते। किंतु मनुष्य को उचित है कि परमेश्वर जिसको धन दे, उसे वह नारायण जी के नाम पर शुभ कर्म में खर्च करें। ये बात विचार कर स्वयंभू मनु ने हर साल विधि पूर्वक यज्ञ करना और नित्य प्रति बहुत सी गाय को और स्वर्ण आदि ब्राह्मणों को दान देना आरंभ किया। जब नित्य नियम से छुट्टी पाते, तब महात्मा ऋषिश्वरों से परमेश्वर की कथा और लीला सुना करते। जिस समय कोई ब्राह्मण व महापुरुष ना हो, उस समय आप नारायण जी की कथा कहकर हरिचरणों का ध्यान मन में रखें। इसी तरह इकहत्तर चतुर्युग उन्होंने राज्य किया और हरिजन, हरिभजन के प्रताप से उनका पराक्रम मरते समय तक ज्यों का त्यों रहा। उनका कोई क्षण परमेश्वर की याद और चर्चा के बिना नहीं बीतता था। उनके राज्य में हरि इच्छा से जब प्रजा चाहती तब पानी बरसता था। बारह महीने सब तरह के फल फूल वृक्षों में लगे रहते थे। सब प्रजा आनंद में रहकर परमेश्वर का भजन स्मरण किया करती थी। स्वप्न में भी किसी को दुख नहीं होता था। तेईसवां अध्याय। करदम जी का अपने योग बल से एक बहुत उत्तम विमान प्रकट करना और उसी विमान में रहकर देवहूति के साथ भी विहार करना। मैत्रेय ऋषिश्वर बोले, हे विदुर जी, देवहूति नित्य अपने पति की सेवा में रहकर एक दिन उनके सामने हाथ जोड़कर खड़ी हुई। उसके मन में गृहस्थी का सुख भोगने की कुछ चाहना हुई। करदम ऋषिश्वर उसकी सेवा और पति व्रत धर्म से बहुत प्रसन्न रहते थे। उन्होंने अपने तप के प्रभाव से जान लिया कि मेरी स्त्री को संसारी सुख भोग करने की इच्छा हुई है। ये जानकर उन्होंने मन में विचार किया कि इसने राजकन्या होकर आज तक कभी अपने लिए कुछ गहना कपड़ा मुझसे नहीं मांगा, इसलिए इसकी इच्छा पूर्ण करनी चाहिए। ऐसा विचार कर करदम ऋषिश्वर बोले, हे राजपुत्री, मैं तुमसे बहुत प्रसन्न हूँ, जो इच्छा हो सो वरदान मांग ले। इस बात का संदेह ना करना कि ये कहाँ से लाकर हमको देंगे। नारायण जी की कृपा से हम सब पदार्थ तुझे दे सकते हैं। ये वचन सुनते ही देवहूति हंसकर बोली, हे स्वामी, आप लोक और परलोक दोनों जगह का सुख देने वाले हैं। जब मैंने आप आप जैसा पति पाया तो मुझे किस वस्तु की कमी है? मेरे पिता ने आपको ऐसा ही महापुरुष और गुणवान जानकर मुझे आपको अर्पण किया है। एक बार मुझे आपके साथ गृहस्थी का संयोग होना बहुत है। सदा भोग विलास की चाहना करना अच्छा नहीं होता। ये बात सुनकर करदम जी ने कहा, तू संतोष रख, मैं तेरी इच्छा पूरी करूँगा। अपने पति का ये वचन सुनकर देवहूति ने मन में विचार किया कि मेरे पास कुछ गहना, कपड़ा और स्थान आदि संसारी सुख भोग करने के योग्य नहीं है। मेरा शरीर मिट्टी और धूल से भरा है, किस तरह भोग विलास होगा? करदम ऋषिश्वर अंतर्यामी थे। उनके मन का हाल जानकर उसी समय एक विमान सुनहरा जड़ाऊ बहुत लंबा चौड़ा, जिसमें चारों तरफ़ मोतियों की झालरें बंधी, मखमली बिछौने बिछे, और झाड़ व फानूस लगे थे, अपने योग बल से प्रकट किया। उस विमान में अनेक प्रकार के मकान बिलक बिलक इंद्रपुरी के समान बने थे। अनेक प्रकार के फल फूल वृक्षों में लगे थे। अनेक रंग के पक्षी उस विमान में सुहावनी बोली बोलते थे। अच्छे अच्छे जलाशय बने थे। संसारी सुख के सब पदार्थ उसमें थे। देवहूति ने उस विमान की शोभा देखकर मन में विचार किया कि धूल लगा मेरा शरीर इस विमान पर बैठने योग्य नहीं है। यह संदेह देवहूति के मन का जानकर उसी समय करदम जी ने अपने योग बल से एक नारायण कुंड जिसमें बहुत निर्मल पानी था और कमल के फूल पर भ्रमर गूंज रहे थे, प्रकट करके देवहूति से कहा, हे राजपुत्री, तू इस कुंड में स्नान कर। ऋषिश्वर की आज्ञा से जब देवहूति ने उस कुंड में स्नान किया तो वह बहुत सुंदर दिव्य रूप देव कन्या के समान बारह वर्ष की अवस्था होकर जड़ाऊ गहने उत्तम वस्त्र पहने उसमें से बाहर निकल आई। उसके साथ हज़ार दासी भी बहुत सुंदर गहने कपड़े पहने, हाथों में चमर वस्तुएँ लिए उस कुंड में से बाहर निकली। हे राजपुत्री, जो आज्ञा हो सो करें। उस समय राजपुत्री ऐसी सुंदर मालूम देती थी कि कामदेव की स्त्री रति भी उसके समान नहीं थी। जब करदम ऋषिश्वर ने उस चंद्रमुखी का रूप देखा तो अपने तन को निहार कर मन में विचार किया कि मुझको भी उचित है कि अपना शरीर देवहूति के साथ प्रसंग करने योग्य बनाऊँ। ऐसा विचार कर करदम जी ने भी उस कुंड में स्नान किया, सो वे भी दिव्य रूप अश्वनी कुमार के समान अति सुंदर सोलह वर्ष के हो गए। जब नारायण जी की कृपा से दोनों मनुष्य तरुण हुए, तब करदम जी बड़े प्रेम से देवहूति का हाथ पकड़कर उस विमान पर चढ़ गए। सब दासियाँ भी उसी विमान में जाकर अपना अपना काम करने लगी। सुख विलास के जो पदार्थ वैकुंठ और इंद्रलोक में रहते हैं, वे सब पदार्थ परमेश्वर की दया से उस विमान में करदम ऋषिश्वर और देवहूति के लिए वर्तमान थे। उस विमान पर बहुत दिनों तक करदम जी और देवहूति ने रहकर संसार का सुख उठाया। जब उनका चित्त कहीं जाने को चाहता था तो वह विमान पवन के समान उड़ता हुआ इंद्रलोक, वरुण लोक, कुबेर लोक, गंधर्व लोक आदि लोकों में और मंदराचल आदि पहाड़ों पर एक क्षण में चला जाता था। देवकन्या और देवता आदि उस विमान की सुंदरता और रचना देखकर करदम जी और देवहूति के भाग्य की बड़ाई किया करते थे। जब उसी तरह करदम ऋषिश्वर को दस हज़ार वर्ष देवहूति के साथ भोग विलास करते हुए बीत गए और उनके नव कन्याएँ उत्पन्न हुई, तब करदम जी ने चाहा कि मैं संसारी भोग विलास छोड़कर फिर नारायण जी का तप और ध्यान करूँ। ऐसा विचार कर उन्होंने देवहूति से कहा, हे राजपुत्री, तुम कहो तो मैं परमेश्वर का भजन करने चला जाऊँ, अब मेरा चित्त गृहस्थी में नहीं लगता। यह वचन सुनकर देवहूति हाथ जोड़कर बोली, महाराज, हरि भजन करना बहुत अच्छी बात है। मैं भी आज तक संसारी सुख विलास में भूलकर आपकी सेवा टहल से विमुख रही। मुझे उचित था कि आपके चरणों का ध्यान धरकर मुक्ति पाती। सो संसारी सुख भोगने से नव कन्याएँ उत्पन्न हुई हैं। इनके विवाह करने का सोच मुझे लगा है। इनका विवाह करके मैं भी बंधन से छूटती तो आपके साथ आपकी सेवा टहल करने के लिए चलती। सो इन कन्याओं का विवाह कर दीजिए और मुझे भी अपने साथ लेकर वन में चलकर हरि भजन कीजिए।
आपके चले जाने के उपरांत मैं इनका विवाह करने के लिए कहाँ वर पाऊँगी? अब तक मैंने संसारी सुख के लिए आपकी सेवा की, जो आपको परमेश्वर भाव जानकर आपकी टहल करती तो अपना परलोक बनाकर आवागमन से छूट जाती। मैंने अपने बाप के यहाँ महात्मा लोगों से ये बात सुनी थी कि जिसने मनुष्य तन पाकर हरि भजन और सत्संग नहीं किया और संसारी माया मोह में फंसकर भ्रष्ट हुआ, उसका जन्म लेना निष्फल समझना चाहिए। परमेश्वर की माया ने मुझे ठग लिया, जो आप जैसे महापुरुष पति पाने पर भी मैंने हरि भजन नहीं किया। संसार में जो मनुष्य शाल ग्राम व ठाकुर जी का भोग लगाए बिना भोजन करते हैं, उन्हें जीते हुए मृतक के समान जानना चाहिए। ये बात सुनकर कर्दम ऋषिश्वर ने मन में विचार किया कि परमेश्वर ने मेरे यहाँ अवतार लेने के लिए वरदान दिया था, सो अभी तक जन्म नहीं लिया, गृहस्थी छोड़ देने से ये बात रह जाएगी। कर्दम ऋषिश्वर परमेश्वर का यह वचन याद करके अपनी स्त्री से बोले, हे राजपुत्री, तू अपने मन में किसी बात का संदेह मत रख, तेरे गर्भ से नारायण जी अवतार लेंगे। ऐसा कहकर कर्दम ऋषिश्वर ने देवहूति के साथ भोग किया, सो हरि इच्छा से उसी समय उसके गर्भ रहा। चौबीसवां अध्याय। कपिल देव मुनि का देवहूति के गर्भ से अवतार लेना और कर्दम ऋषिश्वर का वन में तप करने के लिए चले जाना। मैत्रेय जी ने कहा, हे विदुर, जब देवहूति के गर्भ में कपिल देव मुनि ने वास किया, तब कर्दम ऋषिश्वर उसके मुखारविंद का प्रकाश देखकर बोले, हे राजपुत्री, तेरे गर्भ में परमेश्वर अवतार लेने के वास्ते आए हैं, सो तू किसी बात की चिंता न कर। अब हम तप करने के लिए जाएँगे, तुम मेरी प्रीति कम करो। ये वचन सुनते ही देवहूति बहुत प्रसन्न होकर बोली, हे प्राणनाथ, मैं इस बात का किस तरह विश्वास करूं? देवहूति अपने पति से ये कह रही थी कि उसी समय ब्रह्म आदि देवताओं ने वहां आकर देवहूति को निश्चय करने के लिए कहा, हे राजपुत्री, तेरा तप जप नियम व धर्म सब सफल हुआ। अब तेरे गर्भ से पर ब्रह्म परमेश्वर कपिल देव मुनि का अवतार लेकर संसार में तेरा यश व कीर्ति बढ़ाएंगे। उनके उत्पन्न होने से तुम्हारा नाम सदा संसार में रहेगा और तुम्हारे हृदय में जो ज्ञानता की कटी जमी है उसको ज्ञान रूपी अग्नि से वह जला देंगे। तुम उनको अपना बेटा मत समझना, वे आचार्यों की सांख्य योग का ज्ञान सिखाने के लिए अवतार लेते हैं। जब धर्म की हानि होती है तब वह संसार में अवतार लेकर धर्म की बढ़ती और पाप का नाश करते हैं। ये कहकर देवता लोग देवहूति और कर्दम ऋषिश्वर की परिक्रमा करके अपने अपने लोक को चले गए। देवहूति को हरि मंदिर जानकर उसके दर्शन करने से वह बहुत आनंदित हुए। जब दस महीने बीतने के बाद कपिल देव मुनि ने अवतार लिया, तब कर्दम ऋषिश्वर परमेश्वर के सब लक्षण उनके अंगों में देखकर बहुत प्रसन्न हुए। उस समय देवताओं ने आनंद की दुंदुभी बजाकर आकाश से फूल बरसाए। गंधर्वों ने नारायण जी का यश गाया। अप्सराएं आकाश में आकर अपने अपने विमानों पर नाचने लगीं और मंगला तीनों लोकों में मंगलाचार हुआ।
चारों दिशाओं में प्रकाश हो गया। जब कर्दम ऋषिश्वर ने उन्हें पूर्ण ब्रह्मा जाना, तब उनके सामने हाथ जोड़कर इस प्रकार स्तुति की, हे आदि पुरुष भगवान, तुम्हारा नाम लेने और दर्शन करने से संसारी जीव भव सागर पार उतर जाते हैं। आपका दर्शन बड़े बड़े योगी और ऋषिश्वर को जल्दी ध्यान में नहीं मिलता। मेरा बड़ा भाग्य है जो आपने मेरे यहाँ अवतार लिया। कदाचित अब भी मैं मुक्ति पदवी को ना पहुंचूं तो मुझे बड़ा अभागी समझना चाहिए। मैंने देवताओं के मुख से सुना था कि आपके ज्ञान का उपदेश करने के लिए अवतार लिया है, सो दया करके मुझे ऐसा ज्ञान सिखाएँ कि जिस ज्ञान के प्रताप से इस शरीर को छोड़कर भवसागर पार उतर जाऊँ। जिस समय कर्दम जी ये स्तुति कर रहे थे, उसी समय फिर ब्रह्मा जी सनक सनातन सनंदन व सनत कुमार ने वहाँ आकर कपिल देव जी के हाथ जोड़कर विनती की, महाराज, जैसे आपने अपने मुखारविंद से कहा था वैसा करके अपना दर्शन हम लोगों को दिया। संसार में तुम्हारा नाम कपिल देव मुनि प्रसिद्ध होगा। फिर ब्रह्मा जी ने कर्दम से कहा कि तुम अपनी सब नवकन्याओं का विवाह नव ऋषिश्वरों से कर दो। सो कर्दम जी और देवहूति ने ब्रह्मा जी की आज्ञा अनुसार कला नाम की कन्या का विवाह मरीचि ऋषिश्वर से, अनुसुईया का विवाह अत्रि मुनि से, श्रद्धा का विवाह अंगिरा ऋषिश्वर से, हवि का विवाह पुलस्त्य मुनि से, गति नाम की कन्या का विवाह पुला ऋषिश्वर से, योग्य का विवाह क्रतु ऋषिश्वर से, ख्याति का विवाह भृगु ऋषिश्वर से, अरुंधति का विवाह वशिष्ठ ऋषिश्वर ऋषिश्वर से, शांति का विवाह अथर्वण ऋषिश्वर से कर दिया। सो यज्ञ की सब कन्याएँ, सब क्रियाएँ अथर्ववेद प्रमाण, वेद के प्रमाण से होती हैं। विवाह करने के उपरांत ऋषिश्वर लोग अपनी अपनी स्त्री समेत कर्दम जी और देवहूति से विदा होकर आनंद पूर्वक अपने अपने स्थान को गए। ब्रह्मा जी और सनक आदि ऋषिश्वर भी कपिल देव मुनि को दंडवत करके चले गए। कर्दम जी ने अपनी कन्याओं को विदा करके कपिल देव मुनि से विनय किया कि हे महाप्रभु, संसार में ये जीव बारंबार जन्म मरण से कैसे फंसे रहने के मुक्ति की इच्छा रख, नहीं रखते और अनेक प्रकार के दुख उठाकर दुख देने वाले इस अधर्मी को नहीं छोड़ते, इसका क्या कारण है? और आपसे ये पूछता हूँ कि कौन उपाय करने से ये मन जो परिवार के माया मोह परिवार संसारी सुख में फंस के नष्ट हो रहा है, उस माया रूपी जाल से छूट सकता है? कर्दम कर्दम जी का ये वचन सुनकर कपिल देव मुनि ने कहा, हे ऋषिश्वर, तुम्हारी इच्छा पूरी हुई। जब मनुष्य संसार में जन्म लेता है तब तीन ऋण, देव करण, देव ऋण, पितृ ऋण, ऋषि ऋण उस पर रहते हैं। सो तुम यज्ञ करके देव ऋण, वेद पढ़कर ऋषि ऋण और संतान उत्पन्न करके पितृ ऋण तीनों ऋणों से ऋण हुए। अब हरि भजन करना तुम्हारे लिए बहुत अच्छी बात है। जो तुम अपना संसार मन से विरक्त किया करना चाहते हो तो धीरे धीरे साधना करने से संसारी प्रीत छूट जाती है। तुम इस तन को झूठा समझो। जिस तरह पानी में बुल्ला उठता है उसमें मिट्टी, पानी, आग, हवा व आकाश कोई वस्तु नहीं होती, उसी तरह इस तन को निषिद्ध समझकर उसका अहंकार मत करो। प्राण निकलने के बाद वह शरीर किसी काम नहीं आता, इसलिए शरीर से प्रीति नहीं करनी चाहिए।
प्रेम उस वस्तु से करें जो सर्वदा स्थिर रहे, उसका कभी नाश ना हो, जिसके प्रकाश से इस तन में चलने, सुनने, देखने और उसका क... और खाने पीने की समर्थ्य है, उसका ध्यान करो। उस चमत्कार को सब जीवों के तन में मेरी शक्ति समझकर किसी वस्तु से प्रीत ना करो। मेरे प्रकाश को प्रतिदिन अपने शरीर में ध्यान धर कर देखो, तब तुम्हारा चित्त शुद्ध हो जाएगा। हे पिताजी, संसारी जीव इस ज्ञान को भूलकर केवल अपने तन, धन और परिवार पर अहंकार करते हैं, इसलिए मैंने धर्म और ज्ञान का उपदेश करने के लिए यह अवतार धारण किया है। हे ऋषिश्वर, काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद और मत्सर छह शत्रु मनुष्य के शरीर में रहकर संसारी जीवों को बुलावा देकर नष्ट करते हैं। उन्हीं के मद में मनुष्य अंधा होकर अधर्म करता है, जो उनके वश वश में होकर उन्हें अपने अधीन रखे वह मनुष्य वन में रहे, चाहे घर में उसे जीवन मुक्त समझना चाहिए। जब तक मनुष्य अपने शरीर, अपनी स्त्री, अपने पुत्र और परिवार को अपना जानता है, तब तक उसको मृत्यु और सब किसी से डर है। जब उसे मेरी आज्ञा अनुसार ज्ञान प्राप्त होता है, तब वह कालाधिक सबसे निडर हो जाता है। इतनी कथा सुनाकर मैत्रेय जी ऋषिश्वर ने विदुर से कहा, विदुर जी से कहा, ये ज्ञान सुनते ही कर्दम जी ने अपना मन विरक्त करके कपिल देव जी से कहा, महाराज, अब मुझे कहिए तो वन में जाकर आपके चरणों का ध्यान करूँ। यहाँ रहने से मेरा मन संसारी माया में फंसा रहेगा। आप यही ज्ञान अपनी माता को भी सुनाकर भवसागर पार उतर, उतार दीजिएगा। ये बात सुनकर कपिल देव जी ने कहा, हे पिता, तुम वन में जाकर हमारे स्वरूप का ध्यान रखना और साधु महात्मा की संगति करना, जिनकी कुंडली में, जिनकी मंडली में सदा मेरी कथा, कीर्तन और चर्चा होती है। उनके सत्संग और मेरे ध्यान के प्रताप से तुम्हारा मन फिर संसारी माया की तरफ़ नहीं दौड़ेगा। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, बोल बांके बिहारी लाल की जय।